Hello students, आज हमारी micro controller and embedded system की फोर्टीन क्लास है और इस क्लास में हम जानेंगे Von Neumann Architecture के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। जैसा कि आप देख सकते हैं क्वेश्चन में पूछा है Von Neumann Architecture को ब्लॉक डायग्राम की सहायता से समझाइए। तो स्टूडेंट्स, अगर क्वेश्चन में ये ना लिख के आए कि ब्लॉक डायग्राम की सहायता से समझाइए, तब भी आपको इसका ब्लॉक डायग्राम बनाना है, उसके बाद ही इसको एक्सप्लेन भी करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस कंप्यूटर आर्किटेक्चर के मेन फीचर्स Princeton यूनिवर्सिटी द्वारा डेवलप किए गए थे। इसमें कंप्यूटर की एक मेमोरी होती थी जिसमें वह कंट्रोल, प्रोग्राम, वेरिएबल तथा अन्य डेटा स्ट्रक्चर स्टोर कर सकता था। इतना पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसको Princeton यूनिवर्सिटी से द्वारा डेवलप किया गया था, इसीलिए इसको Princeton Architecture भी कहा जाता है। ये बात आगे आएगी। इसमें केवल एक ही कॉमन मेमोरी होती है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर उसके बाद आता है इस प्रोजेक्ट के मुख्य वैज्ञानिक वॉन न्यूमन थे। इस आर्किटेक्चर के डेवलपर के नाम पर ही इसको वॉन न्यूमन के नाम से जाना जाता है। इस आर्किटेक्चर को Princeton Architecture भी कहा जाता है। ये तो हो गया इसका बेसिक जो था, तो ये तो आपको लिखना ही है। देन इसके बाद ब्लॉक डायग्राम है जो आप देख सकते हैं, ये है क्या है, इसमें एक प्रोसेसर होता है जिसके अंतर्गत रजिस्टर, इंस्ट्रक्शन डिकोडर, मेमोरी तथा मेमोरी इंटरफेस यूनिट आती है। देख सकते हैं ये है एक प्रोसेसर इसका। इसमें क्या है, रजिस्टर्स हैं, ये बिल्ट इन रजिस्टर्स आप देख सकते हैं। मेमोरी तथा मेमोरी इंटरफेस यूनिट, ये है मेमोरी इंटरफेस यूनिट, ये है हमारी मेमोरी और ये है इंस्ट्रक्शन डिकोडर। ये है ब्लॉक डायग्राम के बारे में बता दिया। फिर मेमोरी इंटरफेस यूनिट का वर्क इंटरनल रजिस्टर को प्रोसेसर से कनेक्ट करना होता है, जिसमें डेटा को रीड किया जा सके और राइट किया जा सके तथा कोड्स को रीड किया जा सके। यह आर्किटेक्चर लगातार डेटा तथा इंस्ट्रक्शन कोड्स को फैच करने के लिए सपोर्ट नहीं करता, लेकिन यह अगली इंस्ट्रक्शन को फैच करने के लिए यूज़फुल है। जब पहली इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर रही हो तो इसके लिए मेमोरी की भी आवश्यकता नहीं होती। आर्किटेक्चर के इस गुण को प्री फैचिंग कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है कि लगातार तो ये इंस्ट्रक्शन और कोड्स को फैच नहीं करता, लेकिन जब हमारी पहली इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर रही होती है इसके लिए मेमोरी की भी नीड नहीं होती। आर्किटेक्चर के इस गुण को ही हम प्री फैचिंग कहते हैं। तो इस आर्किटेक्चर में बस इतना ही था। इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट इसके जो पॉइंट्स थे कि इसको किस यूनिवर्सिटी द्वारा डेवलप किया गया है, इसके वैज्ञानिक का नाम बताइए और इसका ब्लॉक डायग्राम के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए, इसको ये क्यों कहा जाता है Von Neumann Architecture और इसमें मेमोरी कितनी होती। बस इतना ही आपको पूरे नंबर दिला देगा अपने एग्ज़ाम में। तो चलिए मिलते हैं हम आपसे अगली वीडियो में।